Hello friends, SG exam YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जो आपका आईसीआर का एग्ज़ाम होने वाला है 2021 के लिए, ये आपके थ्री डेज़ में हर डे आपके दो दो शिफ्ट होने वाली है। टोटल आपके छः शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होगा। तो आपको किस तरह से कौन सा एग्ज़ाम देना है, आपका कौन सी शिफ्ट में है और आपको जो self declaration का जो है अंडरटेकिंग वाला, ये आपको किस तरह से भरना है, इन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आपका सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट नंबर पे आपको लिखा हुआ है कि क्वेश्चन पेपर मीडियम कैसा होगा। तो आपका इंग्लिश मीडियम है। अब इसकी आप टेंशन ना लें कि सभी बच्चों को इंग्लिश में पेपर तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके अलावा आपके पास दूसरी लैंग्वेजेस भी वहाँ पर कंप्यूटर में ऑप्शन में प्रेजेंट होगी, तो आप उसकी टेंशन ना लें। और आप कौन सी सब्जेक्ट से पेपर देने वाले हैं वो भी आपका यहाँ पर लिखा हुआ है, आपने पहले चूज़ किया था उसके अकॉर्डिंग यहाँ आपका लिखा हुआ है। अदरवाइज़ वहाँ अगर कोई दूसरा चूज़ करने का ऑप्शन मिलता है तो आप उसे भी कर सकते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन फॉर्म में ये साफ साफ आप भरेगा भरा गया था, उसी के अकॉर्डिंग काम करना होता है। उसके बाद आपकी जो एग्जामिनेशन की डेट है वो एक बार आप अच्छे से देख लेना, क्योंकि एग्जामिनेशन आपका सेवन सितंबर, एट सितंबर और नाइन सितंबर थ्री डेज़ में एग्जाम होने वाला है। एवरी डे टू शिफ्ट है आपकी। ठीक है, अब उसके बाद देखिए, इसके बाद आपके पास है कि आपका जो रिपोर्टिंग टाइम है, यानी इस टाइम से आपकी एंट्री स्टार्ट हो जाएगी एक बज के बीस मिनट पे, दोपहर बाद में एंट्री स्टार्ट हो जाएगी और दो बज के तीस मिनट पे आपका जो है एग्ज़ाम सेंटर का जो गेट है वो क्लोज कर दिया जाएगा, यानी दो बज के तीस मिनट के बाद किसी भी बच्चे को एंट्री नहीं मिलेगी। तीन से साढ़े पाँच के बीच आपका एग्ज़ाम कंप्लीट होगा। और ये आपका एग्जामिनेशन सेंटर है, इसे आप गूगल पे एक बार सर्च कर लीजिए, कॉलेज में फ़ोन करके या इंस्टीट्यूट में फ़ोन करके ऑनलाइन नंबर निकाल के वहाँ पर भी फ़ोन करके पूछ लेना कि एग्जामिनेशन सेंटर कौन सी जगह है, ताकि आपको जाने में परेशानी ना हो। इसके बाद देखिए आपको याद रखना है कि आपको जो परमिशन लेटर है वो चार पेज का ही निकलवाना है, हर पेज अलग-अलग होना चाहिए, क्योंकि जो ये self declaration वाला अंडरटेकिंग वाला जो है आपको ये भरना ही होगा। और इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि आप इसमें क्या भरेंगे, क्या आपको करना है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। आपको यहाँ पर यहाँ पर आपका नाम लिखना है और रेजिडेंस ऑफ आप कहाँ के हैं वो आपको लिखना है, एड्रेस लिख देना है। उसके बाद देखिए आपको लास्ट के 14 डेज़ में अगर इनमें से कोई भी डिजीज़ अगर आपको थी, फीवर आपको थी, कफ आपको था, ब्रीथलेसनेस आपको था, बॉडी एक आपको था या अदर कोई और कोई आपको बीमारी थी, उसमें आपको टिक कर देना है। जो जो आपको बीमारी थी वो आपको टिक कर देना है। बेसिकली सभी बच्चे नॉर्मली होंगे तो ये एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, सिंपल सी बात है। उसके अलावा आपने 14 डेज़ के अंदर कहीं पर अगर आपने किया, अगर आप 14 डेज़ के अंदर अगर आपने कहीं पर भी ट्रैवल किया है तो इस पर आपको टिक करना है। अब कौन कौन सी सिटी किया है और कौन कौन सी डेट को किया है वो डेट आपको यहाँ पर लिख देना है। अगर मान लीजिए फर्स्ट सिटी यहाँ वो उसकी डेट, सेकंड सिटी उसकी डेट, थर्ड सिटी उसकी डेट और फोर्थ सिटी उसकी डेट। मैक्सिमम बच्चों ने कहीं ट्रैवल नहीं किया होगा क्योंकि लॉकडाउन में बहुत से बच्चे ट्रैवल करने से वैसे भी बच ही रहे हैं। यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो लगाना है, यहाँ पर आपको लेफ्ट वाला थंब लगाना है, यानी बाएं हाथ का आपको अंगूठा लगाना है यहाँ पर। और यहाँ पर आपको अपने पेरेंट्स के कैंडिडेट पेरेंट्स सिग्नेचर, आपको अपने पेरेंट्स के सिग्नेचर करवाने हैं, यानी ये भी आपको घर से ही करके लेके जाना है, ये भी घर से और ये भी, तीनों ही चीज़ें आपको घर से करके लेके जानी है। ये एग्जामिनेशन सेंटर पे आपका जमा होगा। उसके बाद देखिए इसमें और कौन-कौन सी चीज़ें लिखी हुई है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको लेकर क्या-क्या जाना है, तो देखिए आपको लेकर क्या-क्या जाना है। आपको देखिए पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल आपको खुद को लेके जानी पड़ेगी, सैनिटाइज़र की बोतल आपको खुद को लेके जानी पड़ेगी पड़ेगी एक आपको ट्रांसपेरेंट बॉल पॉइंट पेन आपको लेकर जाना पड़ेगा, यानी ट्रांसपेरेंट पेन का मतलब है जिसमें आर पार दिखाई देता हो, वो एक आप पेन लेकर जा सकते हैं, चाहे वो ब्लैक हो चाहे ब्लू हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके साथ ही आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है, एडमिट कार्ड के साथ self declaration वाला पेज भी आपको डाउनलोड करना है ए फोर साइज के पेपर पे, और उससे फुल्ली फील्ड घर से ही करके लेके जाना है। उसके साथ आपके पास एक पासपोर्ट साइज की और फ़ोटो साथ में होनी चाहिए अटेंडेंस शीट पे जो आपकी वहाँ एग्जामिनेशन सेंटर पे लगेगी। ओरिजिनल आपके पास वैलिड आईडी प्रूफ होनी चाहिए। वैलिड आईडी प्रूफ का मतलब ये होता है कि जिसमें आपकी फ़ोटो, आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ तीनों प्रेजेंट हो, उसको वैलिड आईडी बोलते हैं, ठीक है। तो आपके लिए आधार कार्ड हो गया, आपका पैन कार्ड हो गया, आपकी वोटर आईडी हो गई, या किसी बच्चे का ड्राइविंग लाइसेंस भी बना हुआ हो तो ड्राइविंग लाइसेंस भी आपका हो गया, ठीक है। और मास्क आपको लेकर जाने हैं, अपने ग्लव्स अपने आपको लेके जाने हैं, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखना, मास्क आपको लेके जाना है। इसके अलावा इसमें और कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि जो आपको ऐसी परेशानी देती हो। उसके अलावा आपको ड्रेस कोड का थोड़ा ध्यान रखना है, आपको सिंपली ड्रेस आपको पहन के जानी है, ऐसा नहीं है कि आप ऊट पटांग कुछ भी अच्छे कपड़े पहन के जा रहे हो, यानी जो सजावटी कपड़े हैं वो नहीं पहन के जाने। सिंपल पजामा, टी शर्ट, लोअर्स, कुर्ता, यह आपको सिंपली पहन के जाना है। हो सके तो शूज नहीं अलाउ अलाउ नहीं है, आपको सिंपल हवाई चप्पल पहन के जानी है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट था इसमें था वो self declaration वाला पेज, जो आपको कोविड नाइन्टीन के लिए लेकर जाना है। अगर आप कोविड पॉजिटिव है तो उसके अकॉर्डिंग भरना है, अगर आप कोविड पॉजिटिव नहीं थे तो उसके अकॉर्डिंग आपको भरना है। और ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, यानी आपके देख लीजिए एक फ़ोटो आप चिपका के लेके जाएंगे, एक फ़ोटो आपको एक्स्ट्रा अलग से लेकर जानी है जो एग्जामिनेशन सेंटर पे आपकी फ़ोटो जमा हो जाएगी। आपको पेन लेकर जाना है, वाटर बॉटल लेके जानी है, सैनिटाइज़र लेके जाना है, मास्क आपको लेकर जाना है, ठीक है। और उसके अलावा कोरोना की गाइडलाइन का आप सभी को एग्जामिनेशन सेंटर पे पालन करना है अच्छे से। जय हिंद।